बहुत बहुत स्वागत है बच्चों आप सभी का आज की इस वीडियो में। और आज की ये वीडियो क्लास 11th के बच्चों के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है, क्योंकि बच्चों आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे आपका जो political science का सब्जेक्ट है, यानी कि राजनीतिक विज्ञान का, ठीक है। तो जैसा कि आप सभी को पता है कि political science का आपका कल यानी कि ट्वेंटीन फेब को मॉर्निंग शिफ्ट के बच्चों का और उसके अगले ही दिन यानी कि परसों ट्वेंटी वन फेब को इवनिंग के बच्चों का आप सभी का जो है वो political science का एनुअल का एग्जाम होने वाला है, यानी कि फाइनल का एग्जाम, ठीक है। अब इसकी तैयारी के लिए आपके पास में बिल्कुल भी समय नहीं बचा है, इसीलिए आपकी कम टाइम की शॉर्टेज को देखते हुए कम टाइम में अच्छी तैयारी हो, प्रिपरेशन आपकी इंक्रीज हो, ठीक है। तो इसी को ध्यान में रखते हुए इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे एक और most important sample question paper के बारे में, जिसके सारे के सारे क्वेश्चन को बहुत अच्छे से इस वीडियो में हम सॉल्व करके समझेंगे। बेसिकली आपके political science के फाइनल के एग्जाम के लिए ये हमारा छठा sample paper है, यानी कि इससे पहले एक नहीं दो नहीं पूरे के पूरे पांच सैंपल क्वेश्चन पेपर आपको हमने सॉल्व करके समझा दिए हैं, ठीक है। मैप की वीडियो ला दी है, कार्टून की वीडियो ला दी है, अब ये हमारा छठा sample paper है। ओके बच्चों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सभी बच्चों को जिनका कल पेपर है और जिनका परसों है, सभी को मेरी तरफ से ऑल द बेस्ट, अच्छे से पेपर करके जाना, ठीक है। चलिए और थोड़ा सा पेपर के पैटर्न पे ध्यान देते हैं। देखो अगर आपको पता है तो आप दो मिनट का स्किप कर लो, जहाँ से मैं आपको क्वेश्चन समझाऊंगा, क्योंकि नए बच्चे भी हो सकते हैं जो पहली बार पेपर को देख रहे होंगे, ठीक है। देखो पेपर के अंदर आपके पांच सेक्शन होंगे, जिसमें से सेक्शन ए जो रहेगा इसमें एक से बारह ये आपके बहुविकल्पीय प्रश्न होंगे, यानी कि टोटल आपके बारह एमसीक्यू बेस्ड क्वेश्चन होंगे। फिर सेक्शन बी आ जाएगा, इसमें तेरह से अठारह ये आपके दो दो नंबर के टोटल छः क्वेश्चन होंगे और एक क्वेश्चन में आपको अथवा भी मिल जाएगा, बहुत अच्छी बात है। सेक्शन सी जो है इसमें उन्नीस से तेईस ये आपके चार चार नंबर के टोटल पाँच क्वेश्चन होंगे, इसमें भी एक आपको अथवा मिल जाएगा। ओके, फिर सेक्शन डी जो है इसमें कई प्रकार के क्वेश्चन है, एक तो पैसेज वाला चार नंबर का एमसीक्यू हो जाएगा, कार्टून वाला चार नंबर का क्वेश्चन होगा और चार नंबर का एक मैप होगा। अब ध्यान से देखो बच्चों, आपके मैप के लिए एक हमने ऐसी सेपरेट वीडियो बनाई है, ब्रह्मास्त्र वीडियो, कि अगर आपने वो देख ली तो मैप के ना पूरे नंबर आएंगे आपके। तो मैप की वीडियो के लिए क्या करें, तो जी यहाँ पे आई बटन में एक लिंक दे दूंगा आपको, जाके देख लेना, ठीक है। रह जाएगा आपका सेक्शन नंबर ई कि सत्ताईस से तीस, ये आता है आपका इसमें छः नंबर के टोटल चार क्वेश्चन। और अच्छी बात यह है कि चार के चार क्वेश्चन में आपको इसमें अथवा मिलेगा, ठीक है। तो हम क्या करेंगे कि इस छठे पेपर को दो वीडियो में समझेंगे। ये हमारी पार्ट वन की वीडियो है जिसमें हम एमसीक्यू, दो नंबर के क्वेश्चन, चार नंबर के क्वेश्चन, पैसेज, कार्टून, मैप, ये सब कुछ देखेंगे। इसीलिए बच्चों पार्ट वन की वीडियो आपकी अराउंड जो है ना वो पचास मिनट तक की बनेगी, तो पूरी देख लेना, बहुत अच्छी आपकी तैयारी हो जाएगी, बहुत अच्छी प्रैक्टिस हो जाएगी। रह जाएंगे आपके छः नंबर के क्वेश्चन, तो इसे मैं आपको पार्ट टू की वीडियो में समझा दूंगा, ठीक है। पार्ट टू की वीडियो का भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में और यहाँ पे आई बटन में मिल जाएगा। ओके बच्चों, कोई डाउट नहीं है। चलिए अब जो बच्चे इंग्लिश मीडियम के हैं वो अपने पेपर के पैटर्न को यहाँ से देख लें, क्योंकि देखो क्वेश्चन का आंसर हम हिंदी में भी समझेंगे और जो बच्चे इंग्लिश मीडियम के हैं उनके लिए इंग्लिश में प्रोवाइड करवा देंगे। ओके, चलिए शुरुआत करते हैं। देखिए सबसे पहले बात करते हैं सेक्शन नंबर ए की, जो कि हमारा टोटल बारह मार्क्स का आएगा। अब बारह मार्क्स का क्यों है? क्योंकि इसमें बारह हमारे एमसीक्यू बेस्ड है, ठीक है। तो आप सभी बच्चे भी क्या कीजिएगा कि इन एमसीक्यू क्वेश्चन का जो आंसर है, मेरे द्वारा आंसर बताए जाने से पहले अपने मन ही मन जरूर गेस करना कि सर ये क्वेश्चन पढ़ रहे हैं, मेरे हिसाब से इसका ये आंसर है, इसका ये है, फिर मैच करना कि आपने कितना सही किया था, तो आपको पता चल जाएगा कि कितनी, आ, कितनी तैयारी थी। ओके, चलिए शुरुआत करते हैं। देखिए स्वतंत्रता के आदर्श के रूप में दो व्यक्ति हैं, एक तो हैं क्या नाम है उनका, नेल्सन मंडेला जी, और दूसरे दूसरी जो है वो स्त्री हैं जिनका नाम है आंग सैन सू की, ठीक है। तो आपको नेल्सन मंडेला की तो जो आत्मकथा है वो तो पता ही है, क्या नाम है, लॉन्ग वॉक टू फ्रीडम, जिसे हम बोलते हैं स्वतंत्रता के लिए लंबी यात्रा। अब आप बताओ कि आंग सैन सू की जो आत्मकथा है इसका क्या नाम है, तो इसका नाम क्या है बच्चों, फ्रीडम फ्रॉम फियर। इसी का हिंदी अनुवाद बोले तो भय से मुक्ति। तो हम क्या बोलेंगे सर, सी वाला जो ऑप्शन है, ए और बी दोनों ये सही है, ठीक है। तो इस प्रकार से आपका ऑप्शन नंबर यहाँ पे सी करेक्ट हो जाएगा। अगला देखिए, जब भी हम बात करते हैं किसी कानून के निर्माण की, तो कानून के निर्माण से पहले वो जो विधेयक होता है ना, वो पेश किया जाता है संसद में। तो वे विधेयक जो कि मंत्रियों के द्वारा पेश किए जाते हैं वे क्या कहलाते हैं, तो मंत्री के द्वारा जो विधेयक पेश करते हैं उनको सरकारी बोलते हैं, ठीक है। और यदि मंत्रियों के अलावा कोई व्यक्ति पेश करता है तो उसे गैर सरकारी विधेयक बोलते हैं, ठीक है। बस ये होता है। तो आंसर आपका इसका जो है वो ए हो जाएगा। मंत्रियों के अलावा कोई करेगा तो गैर सरकारी हो गया, ठीक है, ऑप्शन ए है। उसके बाद देखिए बच्चों क्वेश्चन नंबर थर्ड, समाज जनित असमानता क्या है, अर्थात ऐसी असमानता जिसे समाज ने पैदा किया हो, बिल्कुल ठीक है। समाज में अवसरों की असमानता होना जिसका कारण शोषण, यानी कि समाज में अगर किसी को अपने विकास के लिए पूर्ण अवसर नहीं मिल पा रहे हैं तो इसका कारण क्या है कि जो बड़े वर्ग के लोग हैं या फिर अमीर लोग हैं वो छोटे वर्ग के लोगों का, गरीबों का शोषण करते हैं, है ना, तो इसी वजह से ऐसा होता है, बिल्कुल ठीक है। इसमें आप ये भी कह सकते हैं कि देखिए सामाजिक असमानता जो है इसे हम बदल सकते हैं, है ना। यहाँ पे लिखा है बदला नहीं जा सकता, तो क्या बोलेंगे, सी वाला जो सही ऑप्शन होना चाहिए, सी वाला, ये ये करेक्ट है इसका, ठीक है। जैसे औरतों को अनादिकाल से अबला समझा जाना, पुरुष प्रधान जैसी सोच रखना, ठीक है, औरतों को घरों घरों तक ही सीमित रखना, ये सभी समाज जनित असमानता है, ओके। तो ऑप्शन आपका यहाँ पे फिर से सी करेक्ट हो जाएगा। उसके बाद देखो बच्चों क्वेश्चन फोर्थ, अब इसमें से आपका दो नंबर का, चार नंबर का क्वेश्चन कंप्लीट होगा। कैसे, ध्यान से देखो क्या कहा गया क्वेश्चन में कि जो भारतीय संविधान है इसके आपको संघात्मक लक्षण लिखने हैं। संघात्मक यानी कि जो केंद्र और क्या बोलते हैं राज्य दोनों के संबंध में हो, ठीक है। तो सबसे पहले तो ये है कि चाहे केंद्र सरकार हो चाहे राज्य सरकार हो, कोई भी शक्ति कभी भी संविधान से ऊपर नहीं होगी, संविधान सर्वोच्च है। दूसरा, शक्तियों का विभाजन तीन सूचियों में किया गया है, ठीक है, अर्थात तीन सूचियां यानी कि संघ सूची, समवर्ती राज्य सूची और समवर्ती सूची। इसी प्रकार से तीन स्तर की सरकार बताई गई है, एक तो केंद्रीय स्तर पे सेंट्रल गवर्नमेंट, फिर स्टेट गवर्नमेंट और एक लोकल गवर्नमेंट। ओके, तो क्या बोलेंगे? भारतीय संविधान के संघात्मक लक्षण, ऑप्शन नंबर डी करेक्ट है हमारा। ओके बच्चों, आ गया समझ? चलिए अब देखो क्वेश्चन नंबर फिफ्थ, एक सेकंड सर इंग्लिश में दिखा तो दो, ये रहा देखो, the federal features of Indian constitution included, option number D. अब ध्यान से देखो क्वेश्चन नंबर फिफ्थ में अधिकार वगैरह के बारे में बातें की गई हैं, तो आ जाइए देखते हैं। देखिए क्या कहा गया कि लोकतांत्रिक समाज की ये बुनियाद होते हैं, ठीक है, तो लोकतांत्रिक समाज की बुनियाद क्या होता है? अधिकार होता है। आधुनिक काल में अगर देखा जाए तो जो प्राकृतिक अधिकार हैं बच्चों वो अस्वीकार्य हैं। प्राकृतिक अधिकार कैसे हैं? अस्वीकार्य हैं, ठीक है। जो निर्वाचित होने का अधिकार है वो किसके अंतर्गत आता है? राजनीतिक अधिकार के अंतर्गत आता है, ठीक है। हमारी तर्क शक्ति विकसित करने में सहयोग शिक्षा का अधिकार क्या है? मतलब हमारी तर्क शक्ति विकसित करने का सहयोग ये किस कौन सा अधिकार है? शिक्षा का अधिकार है, क्योंकि जब हमें शिक्षा होगी, हम शिक्षित होंगे तभी तो हमारी तर्क शक्ति बढ़ेगी ना, है ना। तो वही चीज़ यहाँ पे बताई गई है। तो अब देख लो भाई इसमें से कौन सा राइट आंसर होगा। अगर आपने थोड़ा ध्यान दिया हो तो यहाँ पे आपकी चार बातें एक बार में कंप्लीट हुई हैं बच्चों, कि लोकतांत्रिक समाज की बुनियाद, आधुनिक काल में प्राकृतिक अधिकार, निर्वाचित होने का अधिकार, तर्क शक्ति विकसित करने का अधिकार, इस प्रकार से, ठीक है। आ गया समझ? तो क्या बोलेंगे? सी वाला जो ऑप्शन है हमारा ये एकदम करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। इसी प्रकार से आप इंग्लिश में देख सकते हैं, पहला भी सही है, दूसरा भी सही है, तीसरा भी सही है, चौथा भी सही है। It means option number C सही है आपका। ओके, चलिए आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स। ध्यान से देखिएगा बच्चों, अभिकथन हमारा क्या कहता है कि जो अध्यक्षात्मक कार्यपालिका है इसमें व्यक्तित्व पूजा का खतरा बना रहता है। बिल्कुल ठीक है, कारण अध्यक्षात्मक कार्यपालिका में उत्तरदायित्व को अपेक्ष स्थायित्व पर बल दिया जाता है। एक सेकेंड, जो अध्यक्षात्मक कार्यपालिका है इसमें व्यक्ति पूजा पर खतरा बना रहता है, क्योंकि सारी की सारी जो वो होती हैं शक्तियाँ वो उसे मिल जाती हैं, किसे? राष्ट्रपति को, ठीक है। अध्यक्षात्मक कार्यपालिका में उत्तरदायित्व को अपेक्षा स्थायित्व पर बल दिया जाता है, यानी कि उत्तरदायी नहीं बल्कि उसको स्थायित्व पर बल दिया जाता है। बिल्कुल ठीक है, इसीलिए तो खतरा बना रहता है। तो क्या बोलेंगे? ऑप्शन ए सही होगा। अभी कथन ए भी सही है, कारण आर भी सही है और कारण कथन की एकदम सही व्याख्या भी करता है बच्चों, ठीक है। चलिए आगे बात करते हैं। अच्छा ये इंग्लिश में हो गया, देख सकते हैं, असर्शन ठीक है, रीज़न ठीक है और ये एक्सप्लेनेशन भी सही करता है, तो ए राइट है।
अब देखो बच्चों, पिछली वीडियो में मैंने आपसे कहा था कि मैं आपके लिए कैसा मिलान लेके आऊँगा अगले पेपर में कि आपके जो वो होते हैं ना अधिकार, इनके आपको सारे अनुच्छेद पता चल जाएँ, ठीक है। तो आ जाइए, देखिए सबसे पहला जो हमारा मौलिक अधिकार है वो कौन सा है? सबसे पहला है समान, अ, समता का अधिकार, यानी कि समानता का अधिकार। तो समानता का अधिकार शुरू कहाँ से होता है? समानता का अधिकार शुरू होता है अनुच्छेद 14 से 18 में, ठीक है, अनुच्छेद 14 से 18, तो ये पहला हो गया आपका, ठीक है। उसके बाद दूसरा अधिकार कौन सा है? स्वतंत्रता का, ठीक है, सेकंड आपका स्वतंत्रता, स्वतंत्रता हो गया। अब ये किस में दिया हुआ है? तो अनुच्छेद 19 से 22 में दिया गया है। तीसरा अधिकार है हमारा शोषण के विरुद्ध अधिकार, ये किसमें है? अनुच्छेद चौ-, अ, 23 और 24 में, दो में ही केवल। उसके बाद चौथा आ जाता है हमारा धार्मिक अधिकार, यानी कि धार्मिक शिक्षा संबंधी अधिकार, तो ये अनुच्छेद 25 से 28 में दिया हुआ है, ठीक है। अच्छा बच्चों, आपसे मैं क्वेश्चन पूछता हूँ, सारे बच्चे मुझे कमेंट बॉक्स में इसका आंसर देना कि हमारा जो जीवन जीने का अधिकार है, कौन सा जीवन जीने का अधिकार, ठीक है, ये किस अधिकार में आता है, ठीक है, ये किस अधिकार में है और कौन से अनुच्छेद में है। सारे बच्चे आंसर करेंगे इसका। जिस भी बच्चे का पहले आंसर आएगा उस बच्चे के आंसर को मैं पिन कर दूंगा कमेंट को, और हार्ट भी दे दूंगा। अगर आपको भी अपना कमेंट पिन करवाना है तो फटाफट से आंसर करो कि जीवन जीने का अधिकार किस अनुच्छेद में है और मतलब किस अधिकार में, दोनों चीज़ें बतानी है, ठीक है। वेल, यहाँ पे कौन सा ऑप्शन हो जाएगा भाई, जो हमारा सी वाला है, नहीं सी नहीं, अ, एक सेकंड, जिसमें फोर्थ का ए हो और पहले का बी हो, ये रहा देखो बी वाला हमारा राइट हो जाएगा। ओके, तो इस प्रकार से I hope आपको ये समझ में आ गया होगा। देखिए मैं कोशिश ये करता हूँ कि आपको ना बहुत ही आपके लेवल पे जाके मैं समझा सकूँ। तो राइट टू फ्रीडम किस में है? आर्टिकल 19 से 20 में। राइट अगेंस्ट एक्सप्लेनेशन किस में है? आर्टिकल 23 to 4। Religious rights 25 to 28 and right to equality article 14 से 18, बी राइट है आपका। ओके, चलिए आगे बात करते हैं। अ, एक सेकेंड, अब देखो यहाँ पे क्या कहा गया कि जो ग्राम पंचायत होती है इसके बारे में कौन सा कथन सही है। तो देखो ग्राम पंचायत जो होती है इसके तहत एक या एक से अथवा गांव आते हैं, बिल्कुल सही है, ठीक है। ग्राम पंचायत में जो प्रधान होता है वो सरपंच या फिर मुखिया होता है, बिल्कुल ठीक है। ग्राम पंचायत का कार्य क्या होता है? ये गांव में पशुपालन, दुग्ध पालन, मुर्गी पालन, पेयजल, सड़क, पुल, घाट, इन सभी का निर्माण करती है। तो क्या बोलेंगे? ग्राम पंचायत के बारे में सारे कथन सही हैं। अब आपसे दो नंबर में यदि, यदि क्वेश्चन आ जाए कि ग्राम पंचायत की विशेषता लिखो तो बता दोगे ना, एक से एक या एक से अथवा दो, एक या अथवा उससे अधिक गांव होते हैं, सर, आ, जो प्रधान है इनका सरपंच या मुखिया होता है, ये कुछ इसके कार्य होते हैं, ठीक है।
इसी प्रकार से इंग्लिश में ऑप्शन आपका डी हो जाएगा लोकल गवर्नमेंट के बारे में, यानी कि ग्राम पंचायत के बारे में। अब देखो बच्चों ध्यान से सुनो, क्वेश्चन नंबर नाइन जो है ना, इसमें आपके दो पॉइंट कंप्लीट होंगे। कौन कौन से दो पॉइंट अभी बताता हूँ आपको, ध्यान से देखिएगा। क्या कहा गया है कि आपको यहाँ पे पहचान करनी है। पहचान क्या करनी है कि उम्मीदवार उसी समुदाय का होगा जिसके लिए सीट आरक्षित है, लेकिन वोट सभी डालेंगे। ठीक है, तो कैसे बोलेंगे, देखो मान लेते हैं ये एक एरिया है, ठीक है, यहाँ पे वो जो सीट आरक्षित है, ठीक है, सीट आरक्षित है मान लेते हैं इस ए समुदाय के व्यक्ति के लिए, ठीक है, तो चुनाव जो लड़ेगा वो सिर्फ ये ए समुदाय का व्यक्ति ही लड़ेगा, लेकिन वोट जो है ना वो ए से लेके जेड समुदाय के सभी करेंगे। तो इसको हम क्या बोलते हैं, इसको बोलते हैं आरक्षित चुनाव क्षेत्र, जहाँ पे सीट जो है वो किसी समुदाय की होती है, चुनाव तो वही लड़ेगा लेकिन वोट सारे डालेंगे। लेकिन एक ऐसी ऐसा एरिया, ठीक है, जहाँ पे सीट जिसके लिए आरक्षित है, जैसे इस ए के लिए आरक्षित है, तो वोटिंग भी सिर्फ ये ए वाले ही करेंगे। तो इसको क्या बोलते हैं, प्रत्यक्ष निर्वाचन मंडल बोलते हैं। ठीक है, जब आप ट्वेल्थ में आओगे, ठीक है, एक वो संविधान वाला चैप्टर होगा हिस्ट्री में पंद्रहवा, तो उसमें आपको प्रत्यक्ष निर्वाचिका के बारे में पूरा कॉन्सेप्ट पता चलेगा। ठीक है, वेल आंसर आपका इस वाले का सी हो जाएगा। तो दोनों टर्म आपको समझ में आ गए ना। चलिए, तो यहाँ पे ऑप्शन सी हो जाएगा। अब देखिए बच्चों, कई बार क्वेश्चन आपका रिक्त स्थान वाला भी आता है पेपर में। तो रिक्त स्थान में देखिए मैंने क्या लिया हुआ है कि उन्नीस सौ उन्नीस सौ पचास का दशक अमेरिका के दक्षिणी राज्यों में डैश और डैश आबादी के बीच नागरिक अधिकार आंदोलन का साक्षी है। तो किसके बीच में हुआ था? अमेरिका के दक्षिणी राज्यों में ये जो आंदोलन हुआ था, तो गौरी और काली, गौरी और काली के बीच में। ओके, इस प्रकार से इंग्लिश में व्हाइट एंड ब्लैक के बीच में। चलिए क्वेश्चन नंबर हमारा इलेवन आ जाता है कि निम्नलिखित में से कौन सा राजनीतिक अधिकार नहीं है। तो राजनीतिक अधिकार के बारे में देखो, यहाँ पे आपका एक जो है ना दो मार्क्स का क्वेश्चन कंप्लीट होगा। अगर आपसे पेपर में पूछा जाए बताइए राजनीतिक अधिकार क्या होते हैं, या उदाहरण लिखिए दो चार, है ना। देखो सबसे पहला क्या है, राजनीतिक अधिकार के तहत हम निर्वाचित हो सकते हैं और हम अपने प्रतिनिधि को चुन सकते हैं। तो पहली बात बिल्कुल सही है। लोकसभा या राज्यसभा के हम सदस्य बन सकते हैं। संघ एवं राजनीतिक दल हमें बनाने का अधिकार है, ठीक है। और भी क्या कहता है कि संपत्ति अर्जित, तो ये क्या है, ये आपका एक आर्थिक अधिकार है, ठीक है, ठीक है। तो इसी को इंग्लिश में देख सकते हैं, which of the following is not political right, it is right to acquire property. उसके बाद क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व देखो बच्चों कि आज़ाद भारत में सभी धर्मों को राज्य के द्वारा संरक्षण समान दिया गया है, ये कथन किसका है? तो आज़ाद भारत में ये जो कथन कहा गया है, अगर मैं आपको थोड़ा हिंट दूं तो आपकी जो सेकंड बुक है ना, उसका जो सबसे आखिरी वाला चैप्टर है उससे संबंधित है ये धर्मनिरपेक्षता से।
तो किसने दिया था भाई ये, ये कथन किसने कहा था? महात्मा गांधी ने? नहीं। अंबेडकर जी ने? नहीं। सुभाष चंद्र बोस जी ने? नहीं। तो ये कथन किसने कहा? नेहरू जी ने। अंबेडकर जी बेसिकली इनका क्या रोल है संविधान में? तो इन्होंने जो संविधान सभा की प्रारूप समिति थी ये उसके अध्यक्ष थे, ठीक है। मसौदा इन्होंने ही गढ़ा था, है ना। और, और भी एक दो बातें हैं। दलितों के लिए आरक्षण की मांग भी इन्होंने ही की थी, ठीक है। हालांकि बाद में फिर इन्होंने छोड़ दी थी, वो तो आप ट्वेल्थ में पढ़ोगे। वेल ऑप्शन आपका यहाँ पे डी करेक्ट हो जाएगा। ओके, इसी प्रकार से यहाँ पे इंग्लिश में डी हो जाएगा। तो इस तरीके से बच्चों देखो सेक्शन ए के हमने अपने दो नंबर वाले जो क्वेश्चन थे, सर जी सेक्शन ए में दो नंबर वाले कहाँ से आ गए? <laughs> बारह जो आपके एमसीक्यू थे ये हमने डिस्कस कर लिया, ठीक है। तो आपको पता चल गया कितनी तैयारी है आपकी एमसीक्यू बेस्ड। आगे बात करते हैं, अब यहाँ पे डिस्कस करते हैं बच्चों अगले सेक्शन की, जो कि है हमारा सेक्शन नंबर बी, ठीक है। ये भी हमारा बारह नंबर का ही है क्योंकि इसमें भी हमारे दो नंबर के छः क्वेश्चन हैं। ओके, तो आ जाइए शुरुआत करते हैं। देखिए सबसे पहले बात करते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टीन की। तो थर्टीन में क्या कहा गया है, विधायिका से आप क्या समझते हैं और इसमें कितने जो सदन हैं वो शामिल हैं। तो विधायिका क्या होती है भाई? विधायिका जो है वो हमारे सरकार का वह अंग होती है जो कि एक देश के लिए, यानी कि हमारे देश के लिए देश स्तर पर कानून बनाती है, विधियां बनाती है, नीतियां बनाती है, ठीक है। साथ ही विधायिका के पास संविधान की कई सारी जो कार्यकारी शक्तियां हैं, ठीक है, बहुत ही इंपॉर्टेंट शक्तियां, जैसे संविधान में संशोधन करना, ऐसी बहुत सारी शक्तियां हैं इसके पास में, इसको विधायिका बोलते हैं। जैसे हमारा संविधान जो है ना उसने तीन पार्ट में शक्तियों का बंटवारा कर रखा है, तो सबसे पहले नंबर पर विधायिका है, फिर कार्यपालिका है और उसके बाद न्यायपालिका है, ठीक है। अब इसके सदन कौन से होते हैं? तो दो सदन होते हैं, एक तो उच्च सदन जिसे हम राज्यसभा बोलते हैं, एक निचला सदन जिसे हम लोकसभा बोलते हैं। निचला इसलिए क्योंकि लोकसभा में वही प्रतिनिधि होते हैं जिसे हम जिसे हम चुनते हैं, ठीक है। विधायिका का चुनाव जनता के द्वारा होता है, इसीलिए यह जनता के प्रतिनिधि बन के कानून का निर्माण करते हैं। अब बारी ये आती है कि चलिए विधायिका में हमने देखा कि उच्च सदन है यानी कि राज्यसभा और निचला सदन यानी कि लोकसभा, तो आखिर हमें विधायिका में इन दो सदनों की जरूरत है ही क्यों? एक ही सदन भी तो हो सकता था केवल लोकसभा, हमें दो की क्यों जरूरत पड़ी, हमने दो बनाई क्यों बेसिकली? तो आ जाइए, सबसे पहला तो ये था कि उचित प्रतिनिधित्व मिल सके। देखो हमारा भारत जो है वो विविधताओं से भरा हुआ है, उत्तर से लेके दक्षिण तक, पूरब से लेके पश्चिम तक, पश्चिम तक विभिन्न प्रकार के धर्मों को मानने वाले लोग, भाषाओं, जाति, संस्कृति, संस्कृति, ठीक है, कल्चर को फॉलो करने वाले लोग हैं। तो इसीलिए इस संसद में पूरे देश का उचित प्रतिनिधित्व हो सके, समाज के सभी वर्गों का, इसके लिए दो सदनों की आवश्यकता है, ठीक है, जिसमें एक तो सेंटर पे हो जाएगा, एक स्टेट लेवल पे हो जाएगा। दूसरा, विधेयक पर पुनर्विचार। कई बार क्या होता है कि एक सदन जो है ना वो जल्दबाजी में कोई विधेयक का निर्णय ले लेता है, अगर उसमें कुछ गलती रह जाती है, है ना, तो दूसरे सदन में जब वो जाएगा तो उस पर पुनर्विचार होगा। तो इससे क्या होगा कि गलती की संभावना बहुत कम हो जाएगी और निर्णय बहुत अच्छा लिया जाएगा, ठीक है।
बस यही बात है यहाँ पे। इसी प्रकार से इंग्लिश में आप लेजिस्लेचर से क्या समझते हैं, ठीक है, और इसमें कौन-कौन शामिल है, क्या है क्या नहीं, एंड हमें आखिर लेजिस्लेचर में टू हाउसेस की ज़रूरत क्यों पड़ी, तो क्यों पड़ी थी, तो प्रॉपर रिप्रेजेंटेशन की और reconsideration of a bill. Question number 14, अधिकार क्या होते हैं, अधिकारों की उत्पत्ति कैसे हुई। तो ध्यान से समझो, अधिकार जो है वो किसी भी व्यक्ति के द्वारा स्वतंत्रता पूर्वक जीने की मांग है, यानी कि अधिकार जो है वो व्यक्ति, व्यक्ति जो है हमारे द्वारा स्वतंत्रता पूर्वक जीने की एक मांग है, ऐसी मांग जिसे सार्वजनिक कल्याण को ध्यान में रखते हुए समाज स्वीकार करता है, फिर राज्य मान्यता देता है, तब वो अधिकार बन जाता है। तो अधिकार क्या हो गया कि ये अधिकार शुरुआत में मांग होते हैं हमारे स्वतंत्रता पूर्वक जीवन जीने की। एक व्यक्ति की मांग है, फिर उसे समाज में समाज ने देखा यार ये तो हम सबके लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, तो समाज ने उसे स्वीकार कर लिया और राज्य ने भी मान्यता दे दी, तब वो मांग अधिकार बन जाती है। अब अधिकार की उत्पत्ति कैसे हुई, तो दो तरीके से है। एक तो प्राचीन युग में है, तो प्राचीन युग में क्या होता था कि जो प्राकृतिक अधिकार थे इनको सबसे ज़्यादा वरीयता दी जाती थी। जैसे कि, अ, प्राकृतिक अधिकार वे थे जिन्हें प्रकृति यानी कि ईश्वर ने दिया हो, अर्थात जो हमें जन्म से प्राप्त हो, ठीक है। तो प्राचीन युग में इन अधिकारों का सिद्धांत था, जैसे कि जीवन का अधिकार, स्वतंत्रता का अधिकार और संपत्ति का अधिकार, ये सबसे ज़्यादा मान्य थे। वर्तमान की बात करें तो आधुनिक दृष्टि में प्राकृतिक अधिकार अस्वीकार्य हैं, ठीक है, और मानवाधिकार जो हैं ये सामाजिक कल्याण की दृष्टि से सबसे अधिक महत्वपूर्ण है। ओके, तो इस प्रकार से अधिकार की उत्पत्ति दो प्रकार से हुई है, एक तो प्राचीन और एक आधुनिक। तो what is right and how the rights originated, तो राइट्स क्या होते हैं, किस प्रकार से ओरिजिनेटेड हुए हैं, इसके बारे में पढ़ सकते हैं। क्वेश्चन नंबर 15 बच्चों, बहुत ही आसान है। एक व्यक्ति को अधिकारों की आवश्यकता क्यों पड़ती है? अभी हमने देखा अधिकार क्या होते, उत्पत्ति वगैरह। अब ये समझो कि आखिर आप जो हैं, ठीक है, आपको अधिकार क्यों चाहिए? तो हमें अधिकार क्यों चाहिए होगा? ताकि हम अपनी जो व्यक्तिगत स्वतंत्रता है इसको बनाए रखें, अपनी जो आत्मसम्मान है, जो गरिमा है उसे बनाए रखें, ठीक है। साथ ही जो एक लोकतांत्रिक देश होता है उसकी जो, अ, सिस्टम, अ, होता है, उसका जो तरीका होता है कार्य करने का, वो सुचारू रूप से चलता रहे, इसके लिए हमें चाहिए, ठीक है। व्यक्ति की प्रतिभा और वो अपनी क्षमता का विकास कर सके, अपने जीवन का विकास कर सके, इसके लिए अधिकार उसे चाहिए। एक प्रकार से व्यक्ति के संपूर्ण विकास के लिए हमें अधिकार चाहिए। एक एग्जाम्पल देते हैं, जिस व्यक्ति के पास में अधिकार नहीं होता है वो व्यक्ति बंजी पिंजड़े में पंछी के जैसे होता है। जैसे तोता वगैरह को आप पिंजड़े में बंद कर देते हो ना किसी पक्षी को, तो उसके पास अधिकार तो है ही नहीं। तो इसी प्रकार से एक मनुष्य होता है, अगर अधिकार नहीं है तो वो उस पक्षी के समान है, और अधिकार है तो वो उस पक्षी के समान है जो खुले आकाश में, अ, सैर लगा रहा होता है, है ना। तो इसीलिए हमें अधिकारों की आवश्यकता पड़ती है बच्चों।
अगला, what do you, what does a person need right, तो व्हाट नहीं वाई, तो क्यों चाहिए, आप यहाँ से पढ़ सकते हैं। क्वेश्चन 16, भूमंडलीकरण के इस दौर में आज भी राष्ट्रीय आकांक्षाएं सिर उठाती रहती हैं, इस समस्या का समाधान कैसे किया जा सकता है? अर्थात हमने देखा कि आज वैश्वीकरण है, ठीक है, वैश्वीकरण के बाद भी आज बहुत सारी राष्ट्रीय आकांक्षाएं यानी कि अपने देश के प्रति कुछ आकांक्षाएं उठती रहती हैं लोगों की। तो बताइए इस समस्या से कैसे निपटा जाए? तो देखो बेसिकली इस समस्या से निपटने का जो तरीका है वो लोकतांत्रिक तरीका होना चाहिए। क्या तरीका? इससे निपटने में संबंधित देश विभिन्न वर्गों के साथ उदारता और दक्षता का परिचय करें। एग्जाम्पल के लिए जैसे भारत है, ठीक है, भारत में अलगाववादी मांग उठी, कैसी मांग उठी? जैसे असम की या फिर उड़ीसा की, कहीं से भी, ठीक है। तो क्या करना चाहिए भारत को कि ऐसे लोगों के प्रति जो बेसिकली कुछ कम है या कुछ उनकी संस्कृति अलग है, तो उनके प्रति उदारता का भाव रखे, उन्हें थोड़ा संरक्षण दें, ठीक है, ये होना चाहिए। ओके, यही बात यहाँ पे कही गई है, बस और कुछ नहीं है ज़्यादा। उसके बाद यहाँ पे इंग्लिश में आ जाता है, तो आप देख सकते हैं आंसर आपका ये हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 17, अब यहाँ पे देखिए जो अभी आपको मैंने एमसीक्यू में बताया था वही बात आ गई यहाँ पे कि आरक्षित चुनाव क्षेत्र क्या होता है और पृथक निर्वाचन मंडल क्या होता है, अंतर बताओ। तो आरक्षित चुनाव क्षेत्र उम्मीदवार उसी समुदाय का होगा, जैसे आपको बताया था ना, जैसे ये सीट जो है इसी, इस उम्मीदवार ए के लिए आरक्षित है, वर्ग के लिए, ठीक है, तो उम्मीदवार इसी समुदाय ए से रहेगा, लेकिन वोट जो है ना ए से ए से लेके जेड तक के सारे डालेंगे। लेकिन पृथक निर्वाचन मंडल में क्या होता है कि समुदाय जो है ना वो जिसके लिए ये सीट आरक्षित है केवल वही लड़ेगा चुनाव और वही उसी के समुदाय के व्यक्ति वोट डालेंगे, बस यही था सिंपल, ठीक है। तो ऑप्शन ए और बी राइट हो जाएगा। उसके बाद अभी हमने एमसीक्यू में समाजजनित असमानता के बारे में देखा था, अब आपको समाजजनित असमानता को थोड़ा ढंग से समझाते हैं। तो समाजजनित असमानता ऐसी असमानता होती है जिन्हें समाज ने पैदा किया हो। समाज में अवसरों की असमानता होने से अथवा किसी समूह का दूसरे के द्वारा शोषण किए जाने से पैदा होती है। अर्थात देखो भारत में ना अवसरों की कमी नहीं है, अगर अवसरों की कहीं कमी है तो उसके सबसे बड़ा कारण ये है कि वहाँ के जो बड़े लोग हैं, बड़े वर्ग के बड़े अमीर लोग, वो छोटे लोगों का, छोटे वर्ग के लोगों का शोषण करते हैं। अवसर की कमी नहीं है भारत में, ठीक है। दूसरा, समाज में जो लोग हैं आजकल के टाइम पे, वे लोग जो बौद्धिक कार्य करते हैं उन्हें बहुत अधिक सम्मान देते हैं, लाभ प्राप्त करते हैं, ठीक है। जो शारीरिक कार्य करते हैं उन्हें कम महत्व देते हैं। जैसे कोई टीचर है, हालांकि सम्मान देना चाहिए, अच्छी बात है, लेकिन जो शारीरिक कार्य करता है, जैसे कि आपके इधर सफाई कर्मी वाला है, ठीक है, या फिर कोई जो कूड़ेदार, कूड़े वाले गाड़ी वाला व्यक्ति होता है, आप उसे पता नहीं किस लहजे में बात करते हैं, जैसे वो जो कूड़े वाला व्यक्ति ना होकर चांडाल हो एक तरीके से, है ना। तो वही बात है कि जो लोग बौद्धिक रूप में थोड़े अच्छे होते हैं उनको सम्मान ज़्यादा मिलता है, और जो नहीं होते हैं, जो शारीरिक कार्य करते हैं, उन्हें उनके साथ ऐसा किया जाता है। एक एग्जाम्पल और लेते हैं, औरतों को अनादिकाल से अबला कहा जाता था, उन्हें कमज़ोर कहा जाता था। अफ्रीका में भी रंगभेद की नीति इसी का कारण थी, है ना। ये चीज़ें होती हैं।
अब इस प्रकार से आप देख सकते हैं कि explain the society generated in inequality. तो ये रहे आपके सारे के सारे आंसर, आप यहाँ से पढ़ सकते हैं। ओके बच्चों, टाइम वेस्ट नहीं करेंगे बिल्कुल भी, सेक्शन सी की तरफ बढ़ते हैं। तो सेक्शन सी आ गया हमारा और ये रहेगा हमारा 20 नंबर का, क्योंकि इसमें 4 नंबर के 5 क्वेश्चन है, एक में आपको अथवा भी मिलेगा। ओके, तो आ जाइए शुरुआत करते हैं। देखो क्या कहा गया है कि किसी भी नागरिक की जो अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता है, यानी कि हमारी जो बोलने की स्वतंत्रता है, इसका वर्णन करना है और क्या इस पर प्रतिबंध लगाया जा सकता है, यानी कि हमारी जो फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन है, क्या इस पर कोई रिस्ट्रिक्शन हो सकता है। तो आ जाइए समझते हैं। देखो, नागरिक की अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता, ध्यान से पढ़िए। इसकी सटीक परिभाषा तो ये है कि हम अपनी परिभाषा का उपयोग इस प्रकार, हम अपनी इस फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता का उपयोग ऐसे करें कि किसी अन्य व्यक्ति को ना इससे नुकसान ना पहुंचे। जैसे हम किसी से गाली गलौज ना करें, ठीक है, किसी से ऐसी बात ना बोलें जिससे उसको दुख हो, या फिर हम जो है कुछ भी ऐसा ना बोलें जिससे कि देश की कानून की व्यवस्था को ठेस पहुंचे। एक अर्थ अनुच्छेद 19 में दिया गया, क्या दिया गया है? इस स्वतंत्रता के तहत नागरिकों को भाषण और अभिव्यक्ति का अधिकार मिलता है। नागरिक अपना संघ बना सकते हैं, अपनी सभा कर सकते हैं, फेडरेशन और मीटिंग कर सकते हैं, ठीक है। साथ ही वो भारत के किसी भी भाग में भ्रमण कर सकते हैं, वहाँ पे बस सकते हैं, वहाँ पे व्यवसाय यानी कि कारोबार खोल सकते हैं, जो कि इस स्वतंत्रता के अंतर्गत आता है, ठीक है। अब संविधान ने देखो ये क्लियरली मेंशन किया हुआ है, अगर आप सभा करना चाहते हो तो आप बिना, आप शांतिपूर्ण तरीके से और बिना हथियारों के सभा कर सकते हो, सम्मेलन कर सकते हो, ठीक है। लेकिन ये इन सभाओं पे, इन सम्मेलनों पे हम प्रतिबंध भी लगा सकते हैं। कब लगाएंगे? जब आप देश की कानून व्यवस्था, देश की शांति और देश की नैतिकता के खिलाफ बोलते हो। जैसे आपने क्या किया, 100 लोग इकट्ठे कर लिए और आप कहते हो कि चलो आज हम ये दंगे करेंगे, चलो आज हम ये बोलेंगे, और आप उनको बरगला रहे हो, तो डेफिनेटली आपको उठा के ले जाएंगे, है ना। ये चीज़ होती है। जैसे हथियारबंद सभा करना, अगर ऐसा करते हो तो भी लगा दिया जाएगा। सरकार या देश को तोड़ने की बात करना, देश में दंगे करवाना, या फिर देश की जो, जो इन्फॉर्मेशन है उसको दूसरे देश में बेचना, तो इस प्रकार की जो आपकी अभिव्यक्ति है उस पर डेफिनेटली प्रतिबंध लगा ही दिया जाएगा। समझ गए? अब देखो एक आपका जो क्वेश्चन है वो मोरल क्वेश्चन है। कैसा क्वेश्चन? कि जो आरोपी होता है उसके क्या अधिकार होते हैं, जो आरोपी है उसको सजा प्राप्त होने से पहले पहले क्या अधिकार प्राप्त होते हैं। तो आ जाइए देखते हैं। देखो आरोपी के अधिकार जो है वो अनुच्छेद 22 में दिए गए हैं। क्या दिए गए हैं? कि किसी भी नागरिक की विशेष मामलों में गिरफ्तारी या हिरासत में सुरक्षा प्रदान करना। देखिए ये कहा जाता है कि जब तक न्यायालय स्वयं किसी व्यक्ति को अपराध का घोषित नहीं कर देता, अपराध का दोषी नहीं मान लेता, तब तक वो दोषी नहीं है। यानी कि चाहे मुकदमा 2 साल चले, 4 साल चले, कोई मैटर नहीं करता, जब तक न्यायालय उस व्यक्ति को अपराधी यानी कि दोषी नहीं ठहरा देती है तब तक वो अपराधी नहीं है। न्यायालय में निष्पक्ष मुकदमे के लिए संविधान की 3 अधिकारों की व्यवस्था है। अर्थात न्यायालय में देखो जो व्यक्ति होता है अपराधी, उसके लिए तीन अधिकार होते हैं। सबसे पहला तो ये कि किसी भी व्यक्ति को एक ही अपराध के लिए एक बार से ज़्यादा सज़ा नहीं दी जाएगी। इनकी ऐसा नहीं है कि कोर्ट का जो जज होगा वो कहेगा कि इसे दस साल की सज़ा कोई एक काम करो दस साल और जेल में डाल दो, ऐसा नहीं होगा, ठीक है। कोई भी कानून किसी कार्य को पिछली तारीख तारीख के अपराध से घोषित नहीं करेगा। इसका अर्थ है, जैसे मान लेते हैं किसी ने अपराध किया था 2020 में, ठीक है, उस समय मान लेते उसकी सज़ा थी कि आपको जो है ना वो 10 साल की सज़ा हो गई, ठीक है। अब मुकदमा चलते चलते चार साल बीत गए, तो अब आ गया वो 2024 में, तो अब उसी सेम अपराध के लिए अब सज़ा कितनी है, पाँच साल है, ठीक है, प्लस में पाँच लाख रुपया जुर्माना है, ओके, ये है। तो अब जो उसको सज़ा दी जाएगी वो वर्तमान के हिसाब से दी जाएगी, यहाँ पे वो बात की गई है, ठीक है। छठा, किसी भी व्यक्ति को स्वयं अपने विरुद्ध साक्ष्य देने के लिए नहीं कहा जाएगा, इनके उस पर दबाव नहीं डाला जाएगा कि कबूल कर कि तूने ये गुनाह किया है, कबूल कर कि तूने ये जुर्म किया, तूने ही अपराध किया, तू ही दोषी है, कबूल कर, ऐसा नहीं किया जाएगा उसके साथ में। उसे पूर्ण स्वतंत्रता होगी कि वो अपने आप को निर्दोष साबित कर सके, जिसके लिए वो वकील कर सकता है या फिर खुद को भी डिफेंड कर सकता है, इस प्रकार से, ठीक है। तो ये होते हैं एक व्यक्ति जो आरोपी है उसके अधिकार। अब आ जाइए इंग्लिश में, describe the freedom of expression of a citizen, तो मीनिंग बताएंगे, एग्जैक्ट डेफिनेशन क्या है, फिर किस प्रकार से जो है इसकी उस पर हम रिस्ट्रिक्शन लगा सकते हैं, ये चीज़ें। What are rights of an accused and accused, तो क्या राइट्स हैं इसके बारे में आप यहाँ से पढ़ लीजिए। फिर यहाँ पे आ जाता है, आप देख सकते हैं ये रहा आपका आंसर, इसको भी यहाँ से रीड आउट कर सकते हैं। चलिए अब आता है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी। वैसे तो ये प्रश्न आपका है बेसिकली कितने नंबर का है, छः नंबर का है, बट यहाँ पे चार में इसलिए क्योंकि छः नंबर में और भी हैं। तो ट्वेंटी क्या कहता है, धर्मनिरपेक्षता का जो यूरोपीय मॉडल है इसका वर्णन कीजिए, धर्मनिरपेक्षता के भारतीय मॉडल की दो आलोचनाएं बताइए। तो सबसे पहले देखते हैं बच्चों धर्मनिरपेक्षता के यूरोपीय मॉडल यानी कि अमेरिकी मॉडल की बात करते हैं। तो देखो, धर्म और राज्य सत्ता के संबंध विच्छेद को पारस्परिक निषेध के रूप में समझा जाता है। अर्थात यूरोपीय मॉडल में क्या होता है कि राज्य और धर्म ये एक दूसरे के मामले में कभी भी हस्तक्षेप नहीं करेंगे, ठीक है। राज्य सत्ता धर्म के मामले में और धर्म सत्ता राज्य के मामले में कभी हस्तक्षेप नहीं करेंगे, ये कहा जाता है। ये संकल्पना जो है वो स्वतंत्रता की, समानता की, ऐसे जो बुनियादी अधिकार हैं इनके व्यक्तिगत ढंग से व्याख्या करती है, ठीक है। धर्मनिरपेक्षता में राज्य समर्थित जो धार्मिक सुधार हैं इसके लिए कोई जगह नहीं है, यानी कि यहाँ पे कहते हैं कि अगर राज्य धर्म के बीच में कोई सुधार करना चाहता है तो इसके लिए इसमें कोई जगह नहीं, ऐसा नहीं होगा, ठीक है। वहीं बात आती है धर्मनिरपेक्षता के भारतीय मॉडल की आलोचना। तो आलोचना ये है बच्चों कि भारत का जो धर्मनिरपेक्षता का मॉडल है, आलोचकों का ये मानना है कि ये जो है ना धर्मनिरपेक्षता, ये धर्म विरोधी है। ये वर्ड पूरा नहीं लिखा है, ये धर्मनिरपेक्षता वर्ड है, ये धर्म विरोधी है तथा ये धार्मिक पहचान के लिए खतरा है। अब धर्म विरोधी कैसे है? ये धर्म विरोधी ऐसे है क्योंकि ये अल्पसंख्यक जो होते हैं इनके अधिकारों की पैरवी करता है। जो संख्या में कम है उनके लिए आरक्षण दे दिया इसने, ठीक है, उनके लिए संस्थान भी खोले हैं, उनके, उनके लिए क्या बोलते हैं और भी बहुत सारी चीज़ें की गई हैं, ठीक है, उनके लिए क्या बोलते हैं।
आरक्षण यानी कि रिजर्वेशन वगैरह किया गया है, ठीक है। तो अन्य जो धर्म के लोग हैं वो तो अपने आप को दमित महसूस करेंगे कि यार इनके लिए इतना सब हो रहा है, हमारे लिए कुछ भी नहीं हो रहा है, है ना। तो ये धर्मनिरपेक्षता धर्म विरोधी, विरोधी है और ये पश्चिम पर आधारित मॉडल है। इसने वोट बैंक की जो राजनीति है इसको बढ़ावा दिया है, खास करके इसको चुनाव के समय पे ज़्यादा यूज़ किया जाता है, ठीक है। यूरोपीय मॉडल क्या है और भारतीय मॉडल की आलोचना समझ गए। इसी प्रकार से इंग्लिश में यूरोपियन मॉडल क्या है सेकुलरिज्म का, तो यहाँ से पढ़ लीजिए, और किस प्रकार से भारतीय सेकुलरिज्म मॉडल को क्रिटिसाइज़ किया जाता है, ठीक है। तो ये रहा आपका। उसके बाद देखो बच्चों क्वेश्चन नंबर 21, जो हमारी पार्लियामेंट है वो हमें पता है कि कार्यपालिका जो होती है यानी कि आ, क्या नाम है, एग्जीक्यूटिव, इसको नियंत्रित करती है, ठीक है। क्या हो जब ये पूछा जाए कि संसद स्वयं को कैसे नियंत्रित करती है, ठीक है, तो उत्तर लिखेंगे संसद जो कि संविधान के नियमन और देश के संचालन में एक अहम भूमिका निभाती है, उसे भी कई समस्या, कई तरीके से नियंत्रित करने की आवश्यकता होती है। जैसे संसद में वाद विवाद की जो प्रक्रिया है, कि किसी भी विधेयक पर जो वाद विवाद होता है, ये संसद का सार्थक व अनुशासित होना दर्शाता है, ठीक है। जो सदन का अध्यक्ष है, लोकसभा का अध्यक्ष लोकसभा स्पीकर और राज्यसभा का उपराष्ट्रपति, ठीक है। तो ये सदन का जो अध्यक्ष है ये विधायिका की कार्यवाही के मामले में सर्वोच्च अधिकारी होता है, ठीक है। तो आखिरी निर्णय वही लेता है। किसी एक बड़े भौगोलिक क्षेत्र में शासन चलाने के लिए द्विसदनीय राज्य पद्धति का उदाहरण व्यवस्था की गई है। जैसे कि छः छः स्टेट हमारे, यूपी, यूपी हो गया, बिहार हो गया, महाराष्ट्र, तेलंगाना, आंध्र प्रदेश और कर्नाटक, ये ऐसे छः हैं जहाँ पे द्विसदनीय पद्धति है, ठीक है। फिर दल विरोध, दल विरोध कानून आया था, पहले तो 1985 में आया था, ठीक है, बावनवें संशोधन के तहत, फिर 91 में संशोधन हुआ, फिर इसको दोबारा संशोधित किया गया। अब आप कहोगे कि दल बदल क्या होता है भाई? देखो, यदि कोई सदस्य अपने दल के नेतृत्व के आदेश के बावजूद सदन में उपस्थित ना हो, अर्थात उसके नेता ने कहा कि तुम्हें इस समय उपस्थित होना है और आप नहीं गए, ठीक है, या फिर दल ने कहा कि आपको जो है इस व्यक्ति को मतदान देना है लेकिन आपने किसी और को कर दिया, या फिर आपने मर्जी से ही दल को त्याग दिया, तो सारी सूरतों में होगा क्या कि आपने दल को त्यागा है, यही दल बदल कहलाता है, ठीक है, इस प्रकार से। तो आगे समझ में अच्छे तरीके से कि किस प्रकार से ये जो संसद है अपने आप को नियंत्रित करती है, तो कई प्रकार हैं इसके। ओके बच्चों, चलिए अब यहाँ पे आ जाता है कि how does parliamentary governor itself, ठीक है, तो पढ़ सकते हैं सारे के सारे आंसर को, आपका आंसर पूरा का पूरा यहाँ पे लिखा हुआ है। ओके, चलिए क्वेश्चन नंबर 22 देखते हैं बच्चों। यहाँ पे क्या कहा गया है कि क्या जो विशेष जरूरतों का सिद्धांत है ये सभी के समान बर्ताव के सिद्धांत के विरुद्ध है, स्पष्ट कीजिए। तो आइए लिखते हैं। देखो, सामाजिक न्याय को स्थापित करने के तरीके जो हैं वो एक दूसरे से जुड़े हुए हैं, इसीलिए ये बात कहनी गलत हो जाएगी भाई कि जो विशेष ज़रूरतों का सिद्धांत है ये सभी के लिए गलत है। अर्थात देखो हमारा जो ये सिद्धांत है, कौन सा वाला, ध्यान से पढ़िएगा आप, जो हमारा समान बर्ताव का सिद्धांत है, जिसमें क्या कहा जाता है कि सभी के साथ समान बर्ताव किया जाए, ठीक है। समान बर्ताव का सिद्धांत जो है इसी का विस्तार रूप है विशेष जरूरत का सिद्धांत। कैसे? क्योंकि समान लोगों के साथ समान बर्ताव में हम ये कहते हैं कि जो लोग कुछ महत्वपूर्ण संदर्भों में समान नहीं है, यानी कि असमान है, जैसे कि विकलांग हो गए, ठीक है, या फिर कुछ खास मामलों में असमान है, तो उन्हें हम विशेष ढंग से उनके साथ में बर्ताव कर सकते हैं। ये समान बर्ताव के तहत कहा गया है और यही इसका विस्तार है विशेष जरूरतों का। तो विशेष जरूरतों का सिद्धांत क्या कहता है कि विभिन्न लोगों के साथ में वर्ग, जाति, नस्ल, लिंग इत्यादि के आधार पर कोई भेदभाव नहीं होगा, ठीक है। उनके साथ काम कार्यकलाप के आधार पर उन्हें जांचा जाएगा, ना कि इस आधार पर कि वे किस समुदाय के हैं, ठीक है। भारत में संविधान में जो अनुसूचित जातियां हैं, जनजातियां हैं, इन सभी के लिए सरकार ने नौकरियों में, शैक्षणिक संस्थानों में दाखिले के लिए आरक्षण का प्रावधान किया है, जो कि विशेष जरूरतों के तहत ही आता है, क्योंकि पता है उन्हें कि ये जो है समाज से ऊपर नहीं उठ पाएंगे, इनका शोषण हो रहा है, तो थोड़ा विशेष विशेष जो है ना वो दे देते हैं आरक्षण वगैरह, तो ये आ जाएंगे समाज के बराबर, है ना। वही चीज़ यहाँ पे है और ये था बेसिकली। तो I hope जहाँ तक मुझे लगता है कि विशेष जरूरतों का सिद्धांत जो है ये समान सिद्धांत के विरुद्ध नहीं है। अब आप समझ गए होंगे, ओके। नहीं समझे हैं तो एक बार दोबारा इसको रिपीट कर लीजिए, रिप्ले कर लीजिए, समझ जाओगे। उसके बाद आता है हमारा कि the principle of special needs against the principle of equal treatment for all, clarify. तो आपके सामने ये लिखा हुआ है, आप यहाँ से पढ़ सकते हैं बच्चों सारे के सारे पॉइंट, ठीक है। चलिए अब बात करते हैं क्वेश्चन थ्री के। अब ये प्रश्न वैसे तो आपका छः नंबर का भी है, चार नंबर का भी, ध्यान से देखना। भारत में संघवाद का वर्णन कीजिए। तो आ जाइए भारत में जो फेडरलिज्म है इसका वर्णन करते हैं। सबसे पहला पॉइंट, भारतीय संविधान का सबसे पहला जो अनुच्छेद है, अनुच्छेद नंबर एक, इसमें भारत को राज्यों का संघ कहा गया है। अर्थात भारत जो है वो राज्यों का संघ है जिसमें बहुत सारे राज्य शामिल हैं, ठीक है। राष्ट्रीय आंदोलन जब चल रहा था तो उसके दौरान अनेक नेताओं ने ये डिसाइड किया था कि भारत ऐसे बहुत सारे विशाल जो देश हैं इन पर शासन करने के लिए शक्तियाँ जो होंगी, जो विषय होंगे, हम उसे जब आज़ाद हो जाएंगे भारत, हमारा संविधान बनेगा, तो दो पार्ट में डिवाइड करेंगे, एक तो केंद्र पे और एक प्रांतीय स्तर पे, ताकि जो शासन है वो गांव-गांव तक पहुंचे, राज्य तक पहुंचे और पूरे देश पे भी चले, ठीक है। भारतीय समाज में क्षेत्रीय व भाषा विविधता है, अर्थात बहुत सारी भाषा, धर्म, संस्कृति आदि को मानने वाले लोग रहते हैं। इसीलिए सभी को समान अवसर देने के लिए हमें केंद्रीय और प्रांतीय स्तर की सरकारों को बांटना पड़ेगा, ठीक है, यानी कि दो पार्ट में डिवाइड करना पड़ेगा।
भारतीय संघवाद के अनुसार भारत में एक संघीय सरकार है, यानी कि केंद्रीय सरकार, और 28 राज्य की सरकारें हैं और 8 केंद्र शासित प्रदेश हैं, यूनियन टेरिटरीज हैं, ठीक है। इनके अपने अलग-अलग विषय होते हैं। भारतीय संविधान में सभी की शक्तियों का स्पष्ट बंटवारा दिया गया है कि किसको क्या करना है, किसकी कितनी पावर है, चाहे स्टेट गवर्नमेंट हो चाहे, अ, सेंट्रल गवर्नमेंट हो, सभी की पावर्स लिखी हुई हैं, ठीक है। और अगर कभी ऐसा हो कि मान लेते हैं कि संघ हो गया और राज्य हो गया, यानी कि केंद्रीय और संघीय, इनके बीच में कभी कॉन्फ्लिक्ट हो जाए किसी भी बात को लेकर, तो सॉल्व कौन करेगा? तो सॉल्व करने के लिए हमारी सुप्रीम कोर्ट है, ठीक है। अब देखो वैसे तो संघवाद वेस्ट इंडीज़ में भी है, नाइजीरिया में भी है, अमेरिका में भी, जर्म-, जर्मनी में भी है, लेकिन भारत का संघवाद इनसे थोड़ा सा अलग है, ठीक है। ये चीज़ें थी। तो आपको समझ में आ गया अच्छे तरीके से कि भारत में संघवाद क्या है, कैसे है, क्या क्या वर्णन है, सारी चीज़ें। ओके बच्चों, अब इसी को इंग्लिश में देख लीजिए, describe the federalism in India. तो कैसे आप डिस्क्राइब करोगे, आप पढ़ सकते हैं यहाँ से अच्छे तरीके से, ठीक है। चलिए टाइम वेस्ट नहीं करते हैं, सीधा सेक्शन डी की तरफ चलते हैं। अब सेक्शन डी है यहाँ पे, खंड डी है बेसिकली, और इसमें दिया गया है आपका राष्ट्रपति के बारे में। तो ध्यान से पढ़ते हैं बच्चों। देखो, राष्ट्रपति सरकार का औपचारिक प्रधान होता है, उसे औपचारिक रूप से बहुत सारी कार्यकारियाँ, विधाएँ, जो आपात शक्तियाँ हैं, ये मिली होती हैं औपचारिक रूप से। संसदीय, संसदीय व्यवस्था में राष्ट्रपति वास्तव में इन शक्तियों का प्रयोग मंत्री परिषद की सलाह पर ही कर सकता है। प्रधानमंत्री और मंत्री परिषद को लोकसभा में बहुमत प्राप्त होता है और वही वास्तविक कार्यकारी है। अधिकतर मामलों में राष्ट्रपति को प्रधानमंत्री की सलाह लेनी ही होती है। एक प्रकार से हम ये कह सकते हैं कि राष्ट्रपति जो है ना, उसके पास शक्तियाँ तो बहुत सारी हैं, लेकिन वह उपयोग उनका तभी कर सकता है जब वो मंत्री परिषद की सलाह लेता है, ठीक है। तो आ जाइए क्वेश्चन देखते हैं बच्चों। क्वेश्चन क्या है कि भारतीय संसद व्यवस्था में राज्य का प्रमुख कौन है? तो पहली लाइन में पढ़ा, राज्य का प्रमुख कौन है? राष्ट्रपति है, यानी कि प्रेसिडेंट। उसके बाद राष्ट्रपति अपनी वास्तविक शक्तियों का प्रयोग किसके सलाह से कर सकता है? तो अभी आपको बताया था किसकी सलाह से, प्रधानमंत्री। प्रधानमंत्री की जगह यहाँ पे मंत्री परिषद होना चाहिए। कौन होना चाहिए? मंत्री परिषद, ये होना चाहिए, ठीक है। क्वेश्चन नंबर थर्ड, संसदीय कार्यपालिका में प्रधानमंत्री होता है। तो देखो दो नंबर का एक क्वेश्चन कंप्लीट होगा कि संसदीय कार्यपालिका में प्रधानमंत्री की स्थिति क्या होती है। तो सबसे पहले ये देश का औपचारिक प्रमुख होता है? नहीं, देश का औपचारिक प्रमुख नहीं होता है, क्योंकि औपचारिक प्रमुख तो कौन है, वो क्या नाम है, अ, नहीं हाँ देश का औपचारिक है, क्योंकि एक सेकेंड यहाँ पे क्या था, हाँ राज्य का और ये देश का है, ठीक है। तो यहाँ पे ये ठीक हो जाएगा आपका, ओके। सी से छोड़ो, ए से शुरुआत करो, ठीक है। संसदीय कार्यपालिका में जो प्रधानमंत्री है, संसद में जिसमें भी बहुमत मिलता है ये उस दल का नेता होता है। चाहे ए से लेके जेड पार्टी में इस सी पार्टी को बहुमत मिला है तो ये उस दल का नेता होगा। यह विधायिका के प्रति जवाबदेह यानी कि संसद के प्रति, और यह देश का औपचारिक प्रमुख होता है, ठीक है, वास्तविक शक्तियाँ। तो यहाँ पे ऑप्शन जो डी है उपरोक्त सभी, ये आपका राइट हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे देश बोला गया है इसीलिए। उसके बाद फोर्थ है कि भारत के प्रधानमंत्री के लिए आवश्यक योग्यता नहीं है, ठीक है।
तो योग्यता नहीं है तो यहाँ पे ये पैंतीस लिखा हुआ है बच्चों, पच्चीस की जगह पैंतीस भी नहीं तीस लिखा हुआ था, ठीक है। तो अगर आपको प्रधानमंत्री बनना है तो उसके लिए आपको योग्यता चाहिए कम से कम थर्टी ईयर्स, ठीक है। आप पागल या दिवालिया नहीं होने चाहिए, संसद का सदस्य होना अनिवार्य है। लेकिन ये कहना कि अगर भी कोई भी मंत्री, प्रधानमंत्री संसद का सदस्य हुए बना प्रधानमंत्री बन जाता है तो वो एक साल के अंदर संसदीय सदस्य बनना जरूरी है, ये गलत है, क्योंकि टाइम पीरियड एक साल का नहीं, टाइम पीरियड कितने का होता है, टाइम पीरियड होता है छः महीने का। छः महीने के अंदर उसे बनना पड़ेगा, अगर नहीं बना तो मंत्री जो है उसे अपने पद से इस्तीफा देना पड़ जाएगा, ठीक है, और लोकसभा भंग हो जाएगी। ये चीज़ होती है। तो आगे समझ में अच्छे तरीके से। चलिए इंग्लिश मीडियम में आप यहाँ से पढ़ सकते हैं इसको कि who is the head of the state in the Indian parliamentary system, तो वो होता है प्रेसिडेंट। एंड किस कौन एडवाइस करता है, आ, मतलब किसकी एडवाइस से प्राइम मिनिस्टर जो है अपनी पावर्स को उपयोग करता है, प्राइम मिनिस्टर। एंड पार्लियामेंट्री में प्राइम मिनिस्टर होता कौन है, तो ऑल ऑफ the above है। क्वालिफिकेशंस कौन कौन सी नहीं है, तो यहाँ पे थर्टी लिखा हुआ है, ऑप्शन डी इसका हो जाएगा। ओके, चलिए एक कार्टून वाला क्वेश्चन देखते हैं। अब यहाँ पे कार्टून वाला क्वेश्चन देखेंगे तो बहुत सारे व्यक्ति जो खड़े हुए हैं, ये कह रहे हैं गिव जस्टिस, हमें न्याय दो, world worst dictators, stop humiliation, down down down, इस प्रकार से ये लोग विरोध कर रहे हैं। अब ये दर्शाता क्या है, तो ये नागरिकता पाने की स्थिति को दर्शाता है। तो क्वेश्चन देखते हैं, उपयुक्त कार्टून कौन सी अवधारणा से संबंधित है, तो इसमें नागरिकता जो है ना इसको दर्शाया गया है। प्रस्तुत कार्टून में दर्शाए गए लोग कौन है, तो ये प्रवासी हैं। प्रवासी ऐसा क्यों कर रहे हैं, क्योंकि उन्हें नागरिकता चाहिए, ठीक है, क्योंकि वो कहते हैं हमें कोई देश अपनाता ही नहीं है, हम कैसे कहें कि हम इस देश के नागरिक हैं, तो कोई तो हमें नागरिकता दो। नागरिकों के कोई दो बुनियादी अधिकार लिखिए, तो दो बुनियादी अधिकार, जैसे कोई नागरिक है किसी देश का तो वो मत दे सकता है, न्यूनतम मजदूरी उसे मिलती है, शिक्षा पा सकता है, तो ये न्यूनतम अधिकार है। शिक्षा, स्वास्थ्य, रोजगार, ये सभी न्यूनतम बुनियादी अधिकार हैं नागरिक के किसी भी देश के, ठीक है। चौथा क्वेश्चन, किसी देश, किस देश के लोगों ने समान नागरिकता पाने के लिए अश्वेत सत्तारूढ़ गोरे अल्पसंख्यकों के खिलाफ एक लंबा संघर्ष किया था? तो जहाँ तक मुझे लगता है इसका आंसर तो सभी को ही पता है। क्या है इसका आंसर? दक्षिण अफ्रीका, ठीक है। अब इसी प्रकार से जो बच्चे इंग्लिश मीडियम के हैं वो यहाँ से पढ़ें, आपका ये कार्टून है। रही बात इसके क्वेश्चंस की, तो सारे क्वेश्चन आंसर आपके लिखे हुए हैं, ठीक है। वीडियो को पॉज कर लीजिए और पढ़ लीजिए। एक आखिरी क्वेश्चन की बात करते हैं इस वीडियो की, जो कि आपका मैप, ठीक है। अब मैप में देखो बच्चों, मेन जो आपका मैप है वो रहता है द्विसदनीय राज्य का, ठीक है, चैप्टर नंबर फाइव से, और एक सदनीय राज्य का ये भी फाइव में ही है। लेकिन हम चैप्टर नंबर सेवन के मैप को ग्रांटेड नहीं ले सकते। क्यों नहीं ले सकते? क्योंकि इसमें बहुत सारे, जैसे उन्नीस सौ छियासठ में बने राज्य, दो हज़ार में बने राज्य हैं, उन्नीस सौ साठ में बने राज्य हैं, कुछ आठ से दस ऐसी प्लेसेस हैं, ठीक है। तो आपको बहुत ज़्यादा कन्फ्यूजन होगी, इसीलिए हमने क्या किया है, एक वन शॉट वीडियो बनाई है मैप की, ठीक है। आप उस मैप की वीडियो को देखो, मैप की वीडियो का लिंक आपको मैं यहाँ पे आई बटन में दे दूंगा, जाके देख लेना, आपकी मैप की तैयारी बहुत अच्छी हो जाएगी। वो मैं वीडियो अगर आपने देख ली ना तो हम हंड्रेड टेन परसेंट श्योर कि आप पूरे के पूरे चार नंबर पेपर में लेके आओगे, पूरे के पूरे चार नंबर।
वेल, यहाँ पे थोड़ी प्रैक्टिस करते हैं। देखिए कई बच्चे पता है क्या करते हैं कि उन्हें डाउट रह जाता है कि मैप आएगा कैसे। तो मैप देखिए आपको पेपर में बांध के नहीं आना है, आपको एक टेबल दी जाएगी जिसमें क्रम संख्या, अक्षर और राज्य का नाम होगा, ठीक है, और ये इधर लिखा हुआ होगा। लेकिन ये जो अक्षर वगैरह लिखे हैं ना, ये चीज़ें ये नहीं लिखी होंगी, ये आपको जानकारी के हिसाब से अक्षर देखना होगा, फिर उस अक्षर का नाम क्या है, उस लेटर का, स्टेट का नाम क्या है, वो आपको भरना होता है, ठीक है। एग्जाम्पल लेता हूँ आपको मैं, जैसे कि हमें जानकारी दी गई है कि वह राज्य जिसका गठन उन्नीस सौ छियासठ में हुआ था, तो हम इसमें देखते हैं तो वो दो राज्य थे जिनका गठन उन्नीस सौ छियासठ में हुआ था, एक था हरियाणा, ठीक है, और एक था पंजाब। तो यहाँ पे कौन सा दिया गया है, पंजाब दिया गया है। तो पहली जानकारी के लिए क्या हो जाएगा, पंजाब हो जाएगा। लिखेंगे बी, अक्षर हमने क्या लिखा, अक्षर हमने हमने लिख दिया बी और राज्य का नाम पंजाब, ठीक है। तो आपको ये भी पता चल गया कि उन्नीस सौ छियासठ का दूसरा राज्य कौन सा है, हरियाणा है, और हरियाणा कहाँ पे है, ये वाला है, ठीक है। सेकंड क्वेश्चन, दक्षिण भारत का एक द्विसदनीय विधायी राज्य, तो दक्षिण भारत में द्विसदनीय विधायी राज्य कौन सा है, ये देखो छ, आ, सी वाला। तो दूसरी जानकारी के लिए हमारा सी हो जाएगा, बस इसी को भर देते हैं। तो ये रहा हमारा सी और ये हो गया हमारा महाराष्ट्र, ओके। फिर यहाँ पे बात करते हैं अगले क्वेश्चन की कि पूर्वी भारत का एक सदनीय विधायी राज्य, तो देखते हैं पूर्वी भारत में क्या दिया हुआ है, ये रहा देखो डी। अब डी क्या है, डी है बेसिकली आपका क्या बोलते हैं, छत्तीसगढ़, ठीक है। तो नहीं छत्तीसगढ़ नहीं, छत्तीसगढ़ तो एमपी के नीचे, वही तो मैं कहूँ, ये छोटा सा तो झारखंड है, छत्तीसगढ़ ये वाला है, ठीक है, बिहार के नीचे वाला झारखंड है, ये डी वाला, ओके। थोड़ा वही तो कहूँ कन्फ्यूजन हो गया था। तो डी जो है आपका क्या है, झारखंड है, ओके। आगे देखिए अगला क्वेश्चन क्या है कि सन 2000 में उत्तर प्रदेश के एक हिस्से से अलग होकर बनाया गया राज्य कौन सा है। तो सन 2000 में उत्तर प्रदेश से कौन सा अलग होकर बनाया गया था, तो वो था बच्चों ए, यानी कि उत्तराखंड, ठीक है। अब देखो बच्चों यहाँ पे मैं मैप की आपकी थोड़ी सी और प्रैक्टिस करवा देता हूँ, जिसको मैप बिल्कुल नहीं आता उसके लिए, ठीक है। ध्यान से आप सुन लेना, अब जो मैं कहूँगा ना बड़े ध्यान से देखना। देखो आपके छः ऐसे स्टेट हैं जहाँ पे टू स्टेट पॉलिसी है। कौन कौन से हैं, पहला आपका यूपी है, दूसरा बिहार है, तीसरा महाराष्ट्र है, चौथा तेलंगाना है, पांचवा आपका कर्नाटक है और छठा आंध्र प्रदेश है, ठीक है। इसमें टू स्टेट पॉलिसी चलती है। अब दूसरी बात आती है कि सन उन्नीस सौ छियासठ में कौन से राज्य बने थे, ठीक है। तो आपके दो राज्य बने थे उन्नीस सौ छियासठ में, कौन कौन से, एक तो था आपका पंजाब और एक था हरियाणा। पंजाब कहाँ पे है, ये रहा हरियाणा यहाँ पे है। उसके बाद 1960 में दो राज्य बने थे, कौन कौन से, एक तो था आपका गुजरात और दूसरा था आपका महाराष्ट्र। याद कर लेना, गुजरात और महाराष्ट्र। उसके बाद सन 2000 में ना कुछ ऐसे स्टेट थे जिनसे अलग होकर कुछ राज्य बनाए गए थे, जैसे कि यूपी से अलग होकर सबसे पहले बनाया गया था उत्तराखंड, तो पहला आपका ये हो गया। फिर बिहार से अलग होकर बनाया गया था बच्चों झारखंड, तो दूसरा आपका ये हो गया। फिर एमपी से अलग होकर बनाया गया था छत्तीसगढ़, तो तीसरा आपका ये हो गया। यही पूरा मैप है आपका, सिर्फ और सिर्फ यही मैप है। 1966, 1960 और 2000, ये राज्य कौन कौन से थे, कौन से बने, कौन सा काटा गया, किससे क्या हुआ, ये है। और सेवन सिस्टर से जरूर पढ़ के जाना बच्चों, एक आधा सेवन सिस्टर जो होती है ना, इसमें से जरूर पूछ लेगा आपसे, ठीक है। तो ये हो गया आपका। इंग्लिश में आप चाहो तो क्वेश्चन देख लो आपके, क्योंकि आंसर तो मैंने इंग्लिश में ऑलरेडी बता दिया ऊपर, ओके। अब रह जाएगा बच्चों इस पेपर का हमारा सेक्शन ए का पार्ट, तो सेक्शन ए को हम डिस्कस करेंगे पार्ट टू की वीडियो में, और पार्ट टू की वीडियो बहुत जल्दी आ जाएगी, तो उसे जरूर देख लेना। बस आज की इस वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं। आप सभी बच्चों को जहाँ तक मुझे लगता है पेपर समझ में आ गया होगा। अब आपको वीडियो अच्छी लगी है तो ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को लाइक कर दीजिए बच्चों, अपने सभी दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा इसे शेयर भी कर दीजिए, और हाँ कमेंट में मैंने आपसे जो क्वेश्चन पूछा है सारे बच्चों उसका आंसर देंगे। मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में। ऑल द बेस्ट पेपर के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।